युगांत काल की अवस्था का निरूपण। मुनियों ने कहा, धर्मज्ञ, हम लोग धर्म की लालसा से अब उस कली काल के समीप आ पहुँचे, जबकि स्वल्प कर्म के द्वारा हम सुखपूर्वक उत्तम धर्म को प्राप्त कर सकते हैं। अब जिन निमित्तों से धर्म का नाश और त्रास एवं उद्वेग करने वाले युगांत काल की उपस्थिति जाने, उसे बताने की कृपा करें। व्यास जी बोले, ब्राह्मणों, युगांत काल में प्रजा की रक्षा ना करने वाले केवल कर लेने वाले राजा होंगे। वे अपनी ही रक्षा में लगे रहेंगे। उस समय प्राय क्षत्रियतर राजा होंगे। ब्राह्मण शूद्रों के यहाँ रहकर जीवन निर्वाह करेंगे और शूद्र ब्राह्मणों के आचरण का पालन करने वाले होंगे। युगांत काल आने पर क्षोत्रिय तथा कांड पृष्ठ, अर्थात अपने कुल का त्याग करके दूसरे कुल में सम्मिलित हुए पुरुष एक पंक्ति में बैठकर यज्ञ कर्म से हीन हविष्य भोजन करेंगे। मनुष्य अशिष्ट, स्वार्थपरायण, नीच तथा मद्य और मांस के प्रेमी होकर मित्र पत्नी के साथ व्याभिचार करने वाले होंगे। चोर राजा की वृत्ति में रहकर अपना काम करेंगे और राजा चोरों का सा बर्ताव करेंगे। सेवकगण स्वामी के दिए बिना ही उसके धन का उपभोग करने वाले होंगे। सबको धन की ही अभिलाषा होगी। साधु संतों के बर्ताव का कहीं भी आदर ना होगा। पतित मनुष्यों के प्रति किसी के मन में घृणा ना होगी। पुरुष नकटे, खुले केश वाले और कुरूप होंगे। स्त्रियाँ सोलह वर्ष की आयु से पहले ही बच्चों की जननी बन जाएँगी। युगांत में स्त्रियाँ धन लेकर पराये पुरुषों से समागम करेंगी। सभी द्विज वाजस्नेयी बनकर ब्रह्म की बात करेंगे। शूद्र तो वक्ता होंगे और ब्राह्मण चांडाल हो जाएँगे। शूद्र शठतापूर्ण बुद्धि से जीविका चलाते हुए मुंड मुंडाकर गेरुआ वस्त्र पहने धर्म का उपदेश करेंगे। युगांत के समय शिकारी जीव अधिक होंगे, गांवों की संख्या घटेगी और साधुओं के स्वभाव में परिवर्तन होगा। चांडाल तो गाँव या नगर के बीच में बसेंगे और बीच में रहने वाले ऊँचे वर्ग के लोग नगर या गाँव से बाहर बसेंगे।
सारी प्रजा लज्जा को तिलांजलि दे उच्च श्रृंखलतापूर्ण वर्ताव से नष्ट हो जाएगी। दो साल के बछड़े हल में जोते जाएँगे और मेघ कहीं वर्षा करेगा और कहीं बिल्कुल भी नहीं करेगा। शूरवीर के कुल में उत्पन्न हुए सब लोग पृथ्वी के मालिक होंगे। प्रजावर्ग के सभी मानव निम्न श्रेणी के हो जाएँगे। प्राय कोई मनुष्य धर्म का आचरण नहीं करेगा। अधिकांश भूमि ऊसर हो जाएगी। सभी मार्ग बट मारों से घिरे होंगे। सभी वर्णों के लोग वाणिज्य वृत्ति वाले होंगे। पिता के धन को उनके दिए बिना ही पुत्र आपस में बांट लेंगे। उसे हड़प लेने की चेष्टा करेंगे और लोभ आदि के कारणों से परस्पर विरोध बने रहेंगे। सुकुमारता रूप और रक्त का नाश हो जाने से नारियाँ बालों से ही सुसज्जित होंगी। उनमें वीर्यहीन गृहस्थ की रति होगी। युगांत काल में पत्नी के समान दूसरा कोई अनुराग का पात्र नहीं होगा। पुरुष थोड़े हों और स्त्रियाँ अधिक। यह युगांत काल की पहचान है। संसार में याचक अधिक होंगे और एक दूसरे से याचना करेंगे, किंतु कोई किसी को कुछ ना देगा। सब लोग राजदंड, चोरी और अग्निकांड आदि से क्षीण होकर नष्ट हो जाएँगे। खेती में फल नहीं लगेंगे। तरुण पुरुष वृद्धों की तरह आलसी और अकर्मण्य होंगे। जो शील और सदाचार से भ्रष्ट है, ऐसे लोग सुखी होंगे। वर्षा काल में ज़ोर से आंधी चलेगी और पानी के साथ कंकड़ और पत्थरों की वर्षा होगी। युगांत काल में परलोक संदेह का विषय हो जाएगा। क्षत्रिय वैश्यों की भांति धन धान्य के व्यापार से जीविका चलाएँगे। युगांत काल में कोई किसी से बंधु बांधव का नाता नहीं निभाएगा। प्रतिज्ञा और शपथ का पालन नहीं करेगा। प्राय लोग ऋण को चुकाए बिना ही हड़प लेंगे। लोगों का हर्ष निष्फल और क्रोध सफल होगा। दूध के लिए घर में बकरियाँ बांधी जाएँगी। इसी प्रकार जिसका शास्त्र में कहीं विधान नहीं है, ऐसे यज्ञ का अनुष्ठान होगा। मनुष्य अपने को पंडित समझेंगे और बिना प्रमाण के ही सब कार्य करेंगे। चारज क्रूर कर्म करने वाले और शराबी भी ब्रह्मवादी होंगे और अश्वमेघ यज्ञ करेंगे। अभक्ष्य भक्षण करने वाले ब्राह्मण धन की तृष्णा से यज्ञ के अनाधिकारियों से भी यज्ञ कराएँगे। कोई भी अध्ययन नहीं करेगा। तारों की ज्योति फीकी पड़ जाएगी। दसों दिशाएँ विपरीत होंगी। पुत्र पिता को और बहुएँ सास को अपना काम करने के लिए भेजेंगी।
इस प्रकार युगांत काल में, इस प्रकार पुरुष और स्त्रियाँ युगांत काल में ऐसा ही जीवन व्यतीत करेंगी। द्विजगण, अग्निहोत्र और अग्रासन किए बिना ही भोजन कर लेंगे। भिक्षा दिए बिना और बलि वैश्वदेव किए बिना ही लोग स्वयं भोजन करेंगे। स्त्रियाँ सोए हुए पतियों को धोखा देकर अन्य पुरुषों के पास चली जाएँगी। मुनियों ने कहा, महर्षि, इस प्रकार धर्म का नाश होने पर मनुष्य कहाँ जाएगा? वे कौन सा कर्म और कैसी चेष्टा करेंगे? वे किस प्रमाण को मानेंगे? उनकी कितनी आयु होगी और किस सीमा तक पहुंचकर वे सतयुग प्राप्त करेंगे? व्यास जी बोले, मुनिवरों, तदनंतर धर्म का नाश होने से समस्त प्रजा गुणहीन होगी। शील का नाश हो जाने से सबकी आयु घट जाएगी। आयु की हानि से बल की भी हानि होगी। बल की हानि से शरीर का रंग बदल जाएगा। फिर शरीर में रोगजनित पीड़ा होगी। उससे वैराग्य होगा। निर्वेद से आत्मबोध होगा और आत्मबोध से धर्मशीलता आएगी। इस प्रकार अंतिम सीमा पर पहुंचकर लोगों को सतयुग की प्राप्ति होगी। कुछ लोग कोई उद्देश्य लेकर धर्म का आचरण करेंगे, कोई मध्यस्थ रहेंगे, कोई बहुत थोड़ी सी मात्रा में धर्म का आचरण करेंगे और कोई कोई धर्म के प्रति केवल कौतूहल रखेंगे। कुछ लोग प्रत्यक्ष और अनुमान को ही प्रमाण मानेंगे, दूसरे लोग सबको अप्रमाण ही मानेंगे। कोई नास्तिकता परायण, कोई धर्म का लोप करने वाला और कोई द्विज अपने को पंडित मानने वाले होंगे। युगांत काल के मनुष्य वर्तमान पर ही विश्वास करने वाले, शास्त्र ज्ञान से रहित, दंभी और अज्ञानी होंगे। इस प्रकार धर्म की डावाडोल परिस्थिति में श्रेष्ठ पुरुष दान और शील रक्षा में तत्पर हो शुभ कर्मों का अनुष्ठान करेंगे। जब जगत के मनुष्य सर्वभक्षी हो जाएँ, स्वयं ही आत्मरक्षा के लिए विवश हो, राजा आदि के द्वारा उनकी रक्षा असंभव हो, तब उनमें निर्दयता और निर्लज्जता आ जाए, तब उसे कषाय का लक्षण समझना चाहिए। अर्थात क्रोध लोभ आदि के विकार को क्षाय कहते हैं। युगांत काल में वह पराकाष्ठा को पहुँच जाएगा। मुनिवरों, जब छोटे वर्णों के लोग ब्राह्मणों की संतान वृत्ति का आश्रय लेने लगे, तब वह भी कषाय का ही लक्षण है। युगांत काल में बड़े बड़े भयंकर युद्ध, बड़ी भारी वर्षा, प्रचंड आंधी और जोरों की गर्मी पड़ेगी। यह सब क्षय का लक्षण है। लोग खेती काट लेंगे, कपड़े चुरा लेंगे, पानी पीने का सामान और पेटियाँ भी चुरा ले जाएँगे। कितने ही चोर ऐसा करेंगे जो चोर की संपत्ति का ही अपहरण करेंगे। हत्यारों की भी हत्या करने वाले लोग हो जाएँगे। चोरों के द्वारा चोरों का नाश हो जाने पर जनता का कल्याण होगा। युगांत काल में मृत्युलोक के मनुष्यों की आयु अधिक से अधिक तीस वर्ष की होगी। लोग दुर्बल विषय सेवन के कारण कृश तथा बुढ़ापे और शोक से ग्रस्त होंगे। उस समय रोगों के कारण उनकी इंद्रियाँ क्षीण हो जाएँगी। फिर धीरे धीरे लोग साधु पुरुषों की सेवा, दान, सत्य एवं प्राणियों की रक्षा में तत्पर होंगे। इससे धर्म के एक चरण की स्थापना होगी। उस धर्म से लोगों को कल्याण की प्राप्ति होगी। लोगों के गुणों में परिवर्तन होगा और धर्म से लाभ होने का अनुमान दृढ़ हो जाएगा। फिर श्रेष्ठ क्या है? इस बात पर विचार करने से धर्म ही श्रेष्ठ दिखाई देगा। जिस प्रकार क्रमशः धर्म की हानि हुई थी, उसी प्रकार धीरे धीरे प्रजा धर्म की वृद्धि को प्राप्त करेगी। इस प्रकार धर्म को पूर्णता अपना लेने पर सब लोग सत्युग ही देखेंगे। सत्युग में सबका व्यवहार अच्छा हो जाएगा और युगांत काल में साधु वृत्ति की हानि बताई जाती है। ऋषियों ने प्रत्येक युग में देशकाल की अवस्था के अनुसार पुरुषों की स्थिति देखकर उनके अनुरूप आशीर्वाद दिया। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष के साधन, देवताओं की प्रतिक्रिया, पुण्य एवं शुभ आशीर्वाद तथा आयु, ये प्रत्येक युग में अलग अलग होते हैं। युगों के परिवर्तन भी चिरकाल से चलते रहे हैं। उत्पत्ति और संहार के द्वारा नित्य परिवर्तनशील यह संसार कभी क्षण भर के लिए भी स्थिर नहीं रहता।